मनिपूर का मुद्दा इस समय देश में हर किसी की जुबाँ पर है लेकिन देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी इस मामले पर अपनी जुबान खोलने को तयार नहीं है संसत में इसे लेकर हंगामा मचा है विपक्ष पीम मोदी से संसत में आने की मांग कर रहा है मनिपूर पर बयान देनी की मांग हो रही है लेकिन आज पीम संसत की जगा राजस्तान दोरे पर पहुंच गए जिसे लेकर कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका आरजुन खडगे ने पीम पर जम कर निशाना साधा क्या कहा खडगे ने देखते हैं विपक्ष मांग कर रहा है कि प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी संसत में आए मनिपूर पर बयान दे पीम को संसत में लाने के लिए अब तो विपक्ष आविश्वास प्रस्ताब भी ले आया जिसे स्विकार भी कर लिया गया है अब इंतजार इस पर चर्चा का है दूसरी और आज पीम मोदी के राजस्तान में रैली हुई जिसे लेकर कॉंग्रस अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे ने सवाल उठा दिये हैं उन्होंने कहा सदन चल रहा है हम मांग कर रहें कि पीम वहां आएं और बयान दे लेकिन वो राजस्तान में राजनेतिक भाशन दे रहे हैं और चुनाव की बात कर रहे हैं जब वो वहाँ जा सकते हैं तो क्या आदे घंटे के लिए सदन में आकर बयान नहीं दे सकते इसका मतलब है कि लोकतंत्र में उनकी कोई रूची नहीं है कोई विश्वास नहीं है खड़गे ने कहा कि विपक्ष मनिपूर पर चर्चा जाता है लेकिन सत्तापक्ष के लोग ही संसद में हंगामा कर रहे हैं वो लोग खुद ही सदन नहीं चलने दे रहे हैं, मुझे बोलने नहीं दिया जा रहा है, ऐसा पहली बार देख रहे हैं कि सदन में सत्ता पक्ष ही हंगामा कर रहा है, देश के प्रधान मंत्री लोग तंत्र और सम्विधान की रक्षा नहीं करना चाते, वो संसत का अपमान कर रहे हैं, इंडिया गडबंदन की एक ही मांग है, प्रधान मंत्री सदन में आउं और मनिपूर पर जवाब दो, डीबिलाइफ की रिपूर